आप सभी कब बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में आज मैं यहाँ पे तोरी की सब्जी बता रही हूँ जिसे नेनुआय और गीरा भी बोला जाता है तोरी मैंने यहाँ पे 500 ग्राम लिया है दो मिडियम साइज के प्याज चना दाल 1 फोर्थ कप मैंने 2 गंटे पहले से भीगों के रख दिये थे 1 टेस्पून नमक 1 तेस्पून हलदी 1 तेस्पून जीरा पॉडर 1 फोर्थ तेस्पून काली मिर्च पॉडर 1 तेस्पून पचफोरन 2 हरी मिرची और बनाने के लिए सरसो तेल इसे मैं कट करके दिखा रही हूँ दोनों साइड रिमूव कर ले और इसका इस तरह से छिलका हटा ले और नहीं तो पीलर की मदद से उपर का छिलका निकाल ले गैस फ्लेम को ओन कर लेंगे और इसे कुकर में ही बनाएंगे कुकर में चाना दाल बहुत अच्छे से जल्दी पक जाता है इसमें डालेंगे 2 टेबल स्पून के करीब सरसो तेल जब तेल गरम हो जाए तो इसमें डालेंगे पंच फोरन अब ये गरम हो गया है अब पंच फोरन चटक गई है अब इसमें डालेंगे प्याज प्याज और मिल्शी डाल तरके इसे अच्छे से भून लेंगे प्याज को मैंने मेडियम फ्लेम पे पांच मिनट तक भूना रहा है अब ये ब्राउन होना सुरू हो गया है अब इसमें डालेंगे तोरी और नमा इसको mix करके और cover कर देंगे 5 मिनट के लिए और बीजबीज में चलाते रहेंगे बीजबीज में इसे चलाते रहें फ्लेम को मीडियम ही रखना है और ये देके तोरी अपना moisture धीरे धीरे छोड रहा है अभी तोरी और प्यास को जितनी अच्छे से भूनेंगे उतनी अच्छी अमारी सबजी बनेगी अब तोरी का मोश से बाहर आ गया है अब फ्लेम को तेज करेंगे अब इसमें हल्दी और चना मैंने 2 गंटे पहले भिगो के रखे थे इसे भी इसमें डाल देंगे इसको मिक्स करके थोड़ी देर और पकाएंगे अभी अच्छे से भून गया है पानी भी सूप गया है तो इसमें डालेंगे एक कप से थोड़ा कम पानी और जीरा पौडर और कार्ली मिर्ज का पौडर और इसको mix करके 2 सीटी लगाएंगे, 2 से 3 सीटी आने देंगे जिससे ये अच्छे से कोक हो जाए, इसमें 3 सीटी तक आने तक पकाना है, 3 सीटी के बाद मैंने कोकर आफ कर दिया था, अब ये ठंडा हो गया है, अब इससे चेक करेंगे, और इसको चेक करेंगे कि दाल कोक हु बड़ा सूखा चाहिए, तो इसे 2 मिनट के लिए और कुक कर ले,